नमस्कार आद देख रहे हैं दा खबरदार नूज और मैं हूँ अनुपम अनूप बात करें हिंदुस्तान की तो हिंदुस्तान में कई प्रकार की संस्कृतिया कई प्रकार की जनजातिया धर्म, रेती, रिवाज, तेवहार और नौजाने कितनी सारी चीज़े आपको देखने को मिल जाती हैं इसके साथ ही साथ यहां हर लगवक 10-20 किलो मीटर के दारे में कई प्रकार की नई चीज़े आपको देखने को मिलती है किसी छोर पे तालाब दिखाई देती है तो कहीं पर नदियों की कलकल सुनाई देती है कहीं पर पिहू कहके बोलता है तो कहीं कवे की काउं सुनाई देती है ऐसा है हमारा हिंदुस्तान आज हम बात कर रहे हैं हिंदुस्तान के मद्ध प्रदेश के विदिसा जिले के एक छोटे से हिस्से पठारी की अठारी में ग्वालो का समूह है जो हर बर्स पर्मा यानि परीवा के दिन अपने आस पास के बारा गामों जो लगवग लगवग इंक्यामन किलो मेटर के दारे में रहते हैं गवाले एक विशेश प्रकार का रित्त करते हैं और इस त्योहार को बड़े ही रोचक धंग से मानाते हैं और इसके बारे में एक इस्थाने व्यक्ति मनोज जी से जब पूछा गया तो मनोज जी ने बताया कि हम अपने बच्पन से ये चीजे देखते चले आ रहे हैं और इन चीजों को देख करके हमें काफी आनंद महसूस होता है और कहीं न कहीं जब देश के एक बड़े बर्की के द्वारा पास्चात संस्कृतियों को अपनाने के लिए भारती संस्कृत हमारे रेती रिवाजों को छोड़ा जा रहा है तो ऐसे में ये ग्वाले अपने संस्कृत को जेवित रखने के लिए जो प्रयास कर रहे हैं वो बहुत ही काबिले तारीफ है इसी नृत्य, इसी रिवाज, आत्योहार के इसी एक रोचक धंग को देखने के लिए हमारे आशीष शहेले जी जो इस्थाने विदिसा से रिपोर्टर हैं, उन्होंने हमें एक रिपोर्ट भेजी है आईए उसी रिपोर्ट को देखते हैं और हम आनंद लेते हैं हिंदुस्तान की संस्कृतियों के मिलन के इस एक पावन पर्व की, इस एक पावन त्योहार की और इस त्योहार में रचे बसे हमारे भारत की संस्कृति की आए देखते हैं ये वीडियो आईए बसे एक प्रावन खी और दोगे संस्काष्टियों के लिडियों के लिड़ हमें? आईए बसे प्रावन जाना डेखते हैं रावन देखते हमारे लेलने अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हूँ तो इसे लाइक करें और हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और हमारे फीस्बुक पेज को भी लाइक करें धन्यवाद